जैपूर से मुंबई और फिर सौथ उसका फिर मुंबई तक कि अकांचा सिंग की यात्रा काफी रोचक रही है इस बीच वह सिफ अभिनेटी नहीं है बल्कि बहुत अच्छी कप्टाहें लेगती हैं कुछ लोगों इंसाग्राम पोनकी कप्ताहें पहर कर उनके परसंसाग बन चुके हैं आज हम उनकी फिल्म रजनवे को लेकर के बात्चेट किने वाले हैं अकांचा जी फिल्मी संगम चैनल पर आपका स्वागात है तक तक अब्सक्राइब जो कि एक छोटी जिगा मान जाती ह कि वहां से बंबै तक ही सफर कैसा सपना था या क्या था एक फाड़ा था कि आपके में कुछ करूं पर वह सपना ऐसा नहीं था कि मैं बोलती थी या मुझे करना है यह यह मुझे आ इस बात का बिल्कुल भी ना मैंने कभी किसी से जिक्र किया ना भी मैंने अपनी इच्छा तो जब अक्टिंग में खुष थी तो छाहे हो यहाँ पर आकरकाम करना हो जो खुशी है वहाँ उसमी है रोजैंद किसी भी मांथusi है हो मुझे लिकें लिए बॉल्हय कराया है लिए यह में में से दिक लिए कमपना है तो यह क्या मसला है पढ़ाई तो मैंने पूरी कम्प्लीट की है जब मैं फिस्टरपी कर रही थी तब ही मुझे एक मौका मिला था अपने डेलेविशन शो के लिए तो उसी के लिए मैं बंबे आय थी पर मैंने पढ़ाई छोडी नहीं मैंने इतना पूरा पढ़ाई की है और और अक्टिंग मैं साथ-के-साथ करी रही थी क्योंकि मैं थीटर कर रही थी तो मेरा कॉलिज और अर जो अधिक है मौन साथ-साथ चल रहे थी तो ऐसा नहीं है कि अलद कछ उतिके मसला है क्योंकि अख एक्टिंग अपनी जॅगा थी और पभाई पियां धेटर, अभी ओ पर यहां से बस सफर आगे ही बढ़ता रहे और ऐसे बहुत सारे आपको जो अबने करियर है उसमें तर्निंग पॉइंट किसे मालते हैं तर्निंग पॉइंट मेरा सबसे बड़ा यही तर्निंग पॉइंट था कि जैपूर में जब मैंने सोचा नहीं कि मैं अक्टिंग के लिए बॉंबे कभी जाओंगी मैं बहुत खुश थी वहां आप भी जोब आपने के आपको पॉइंगए औरटिया करके और एक दिन अचाना फोन आता है कि आपको बंडिश्ट होना तो मेरे लिए तो तो मेरा सफर ही तर्निंग पॉइंट से स्टार्ट हुआ है मेरा भी जित लिए हो महां से और तो वहे तो है मिरा टॉर्निंग पॉइंट अ मेरी कभी भी किसी भी माध्यम को लेकि कोई एक पर्टिकुलर सोच नहीं रही है मैंने सिर्फ अच्छा काम चाहा है जाए वो किसी भी माध्यम में हो या किसी भी लांग्विच में हो अगर वो काम मुझे बॉलिवुड से मिलता है तो मैं करूगी, अगर वो काम मुझे साउथ फिल्मों से मिलता है तो मैं करूगी, अगर वो काम मुझे वेब सीरीज के जरीये मिलता है तो मैं करूगी, तो माध्याम मेरे लिए माइनी नहीं रखता, क्या माइनी रखता है अच मैं लालच जादा काम करने का नहीं है लालच है अच्छा काम करने का तो मैं यही कोशिश करती हूँ कि जो प्रोजेक्ट मैं करूँ मैं मैंने हमेशे सकाई कि मैं पैसा देख के काम नहीं करती हूँ मैं पैसा देख के काम नहीं करती हूँ मैं पैसा पैसी के लिए काम नहीं कर किरदार हूं ना कि मैं अकांग्षा हूं तो ये मेरे लिए सबसे बड़ी बात है तो ऐसे किरदार दूनती हूं जहां पर मुझे कुछ करने का मौका मिले और यही सोच हमेशा से रही है कि क्वालिटी वर्प करना है क्वान्टिटी वर्प नहीं करना तो इसलिए जो लेती वो सोच समझ के करते हैं आपने फिल्म की रनवे 24 इस फिल्म में आपको क्या खास बात नंजा रही है यह मैं कहूंगे कि जैसा मैंने कहा कि मैं कॉंशिस सोचती हूं कि मुझे क्या करना है तो जब यह फिल्म मुझे ओफर हुई थी और जब मुझे से सेल्टस मांगा कि कि हाँ इसके जरिये मैं आ सकती हूं वापस हिंदी ओडियंस के सामने तर्गु फिल्म्स तामिल फिल्म्स बहुत लोग लेखते हैं और दब फिल्म में देखते हैं इसा उथ फिल्म का हमेशा से क्रेज रहा है पर एक होता है कि आपको आपकी हिंदी भाषा है आप बले प्रोजेक्ट चाहिए होता है तो रगने तर्डी फोग प्रोजेक्ट था इसना मुझे लगा कि में वापस आसा सती हूं नहीं हिंदी नहीं तॉम्स के लिए मैं काऊंगी कि वो उनके लिए शायद हो सकता है पर वो भी सोचा समझा बिसेशन था क्योंकि उसकी बाद मैं व मुझे कुछ फिल्में ओफर हुई जो कि सेम तरह की किंदार थे या तो हिरोईन की फ्रेंड था या कुछ ऐसा था तो मैं नहीं करना चाहिए मुझे लगता था कि नहीं करूंगी तो कुछ अच्छा करूंगी और वो करूंगी जो मैं डिजर्व करती हूं तो बस उसकी लि कि अठीच मुझे मुझे मॉका मेला साउत की पहली फिल्म करने का और वो पूरी लीर फिल्म थी कहानी बहुत सुंदर, क्यारक्टर बहुत सुंदर तो मैंने महां से शिर्वात की रन्मे ठटीफुर्ण अपकर क्रिणर क्या है? Samairah Kharna जो Ajayadéq Prinosaur लेकर है उनकी वाइफ हैं यह कीर्दार अपने आप में अपना एकिर्डारा के अपना गारgटर का बैक्बॉन है हर हजबन की वाइफ लाइफ में जो उनकी पार्टनर होती है बहुत इंपॉर्टन होती है तो ये कोई भी ऐसा कैरेक्टर नहीं है कि टोफी वाइफ नहीं कहूंगी मैं इसको ये अपने आपने एक सबस्टेंस रखता है क्यारेक्टर और इसका अपना एक पचुत है कहा जाता है कि एक सफल पूरुष के पिचे कोई-सफल महिला होती है तो उस कर्धा से समायरा खरना कहा है, जी जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि समायरा कहाँ पर है उस जगह आप जैसा ट्रेयलर में देख सकते हैं या फिर आप गानों में देख सकते है तो आपको वहीं से हिंट हो जाएगा कि समायरा करना कहा है इस पर में अजय देवगन के साथ करशी ट्यून है आपको बहुत अच्छा काम करके लगा और मैंने यह कहाया कि पर्सनल, प्रोफेशनली नहीं पर्सनल वे भी उनको जानकर बहुत अच्छा लगा पर डिरेक्शन बहुत अपने आप में बहुत डिफिकल्ट है, बहुत मुश्किल काम है और जब आप एक अच्टर भी है उसी फिल्म में और तो आपका भाय बढ़ जाता है आपका काम करने का तरीका भी मतलब इतना हेक्टिक होता है और उन्हें बखू भी से निभाए है दोनों कहई राथ तो बहुत ही अच्छा सफरा है रर्ण में 34 में जो मुठ मुद्दा है कि आपका कर्टब और लोगों के जान बचाना कानूं से चलना है या नहीं चलना है यह बहुत बढ़ा मुद्दा है और सारी बहस उसी बात के हैं फिल्म में आपकी अनुसार क्या सही है क्या अगला था या खिस से पूछ रहे हैं नहीं तो किसी की जान बचानी है या अगर कोई बहुत ही इंपोर्टन चीज है जहां पर अगर मैं रूल ब्रेक नहीं किया तो कुछ बुरा हो सकता है तो इंग उस सिचवेशन में रूल ब्रेकर बेकर चानी है बड़ अधर्वाइज मैं रूल को फॉलो करते हूं हाली आपे 100 पे इस्पोस्स प्रिम की है, हिंदी में इस तरह की कोई प्रिम का उपर है आपके बस? अभी को फिलाल नहीं बट मैं बिल्कुल करना चाहूंगी अभी किसी एक इंटुव्य में मुझे मेरे इंस्ट्रग्राम पे मैंने एक होकी की पिचर डाल रखी है तो किसी ने लिख आपके नीचे की अगर शारुक खान दुबारा चग्दे बना रहे हैं तो प्लीज नोट करें तो मैं बस अभी ऐसे यूनिवर्स में अपनी बात डाल रहे हूं कि मैं हमेशा यह करती हूं इसी बात कर गिरीब करती हूं कि दिन में करी एक बात सच हो जाती है तो अगर ऐसी उपरचिनिटी आएगी तो बिल्कुल करना चाहूंगे देखने आम फिल्म करना और एक स्पोस फिल्म करना कितना अंतर है और कितना आजे सारी ले गृव से महनत का काम हो जाता है बहुत difficult होता है क्योंकि एक तो जो sports person होता है उसकी physical physical thing आपके सामने है physical जो महनत लगती हो तो है उसको mentally strong होना भी बहुत important होता है तो आई तिंक हर स्पोर्ट का अपना एक अलग चाम तो है ही साथ के साथ मेहनत भी अलगते रही है तो बहुत डिफिकल्ट है एक किर्दार के लिए उस चीज में अपने आपको ढालना और उस तरह का स्पोर्ट्स खेलना या फिर सीखना तो बहुत ही चालेंग होता है स्पोर्स फुम करने के बार आपने ऐसी कौन सी बार सीखी जो आपको लग तक आजे आधर भी हर इनसान में होना चीज़ एक चीज़ तो पूरी तरह से नोटिस की इधर नहीं उधर नहीं जहां है वहीं पे ही आपको अपना धिहान रतना है तो मैं भी अपने लाइफ में यही फॉलोग करती हूं कि इधर उदर की बाते नहीं जो काम आप कर रहे हो इसको फोकुस रखो और उसी के चाले मैं आपको बता रहा हूं साहर आप जोड़ सकते हैं इस चीज़ को दुबारा मैं को सब्सक्राइब करता इस पोर्स परसन हार आप जीद की परवा नहीं करता यह बहुत ही अच्छा वालिड पॉइंट है और I feel कि as an actor सच में करम करो फलकी जंता मत करो तो यह आपने बहुत अची बात बोली है जो कि मैं बिलीव करती हूं जो मुझे रिमाइंड नहीं हूं थांक यू फॉर रिमाइंडिंग मी तो ऐस अच्छा साथ की फिल्म है एक नानी सर के साथ में प्रोडक्शन में है जो एन्थॉलोजी फिल्म है वो अलग तरह की कहानी है बहुत ही कुछ सूरत तो जब सामने आएंगी तब आपको पता चलेगा हिंदी में मैं अभी एक वेब सीरीज किया जिसमें मैं तीन अलग अलग अम्र निभारे में तो वो भी जल्दी अनांस्मेंट होगा उसके बारे में आपको पता चलेगा और सो एक और जो है फिल्म है जो कि इसी साथ रिलीज होगी जिसका नाम है शिवरू वो भी साथ की फिल्म है परंपरा सीजन टू बहुत जल्दी सामने आने वाला है जून मे और जो कि तेल्गू के साथ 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 अलग लांगविज में हैं जो कि सीजन मन बहुत हित था अपी सीजन टू आने वाला है आप सौट में कभी काम कर रहे हैं और आज कल ये कहा जा रहा कि सौट का सिनमा पैन इंडिया सिनमा हो गया है इसकी क्या बढ़ाएं आप भी समय म तो मेरा मानना ये है कि जो साथ की ओडियंस है ये हर कोई मानता है बॉलीवड में मानता है कि वो अपने अक्टर से प्यार करते हैं तो वो बेशुमार प्यार करते हैं ऐसा नहीं है जो उनका फेवरेट है उनका फेवरेट है फिर इधर में उदर में बस वही है तो आज जो तो आज जो हम जितने भी South artists को जानते एंचे नाम जानते हैं उनको बनाने उनकी audience है अगर उनकी नाम का इतना हला नहीं होता, अगर ओडियन्स नहीं करती तो आज वो नहीं होते तो I think जब इतना जादा हला हो नहीं लग जाए तो हर कोई आपके साथ काम करना चाहता है और South चाहे वो Bollywood को ले लीजे, आप चाहे आप South को ले लीजे, अभी वो लाइन रही नहीं है South के actors यहां काम कर रहे हैं, यहां के actors South काम कर रहे हैं तो I think cinema ही पैन इंडिया cinema होना चाहिए, ना Bollywood, ना Telugu, ना Tamil, ना कुछ Cinema is cinema, कोई सी भी लाग्वेज करें आपने कंणर फिर्में भी हैं, यह जो कंणर को सौफ में भी सबसे नीचे का cinema मना जाता था आज इस्टितिया काफी बदल चुकी हैं, के जी आपने तो पैन इंडिया में नाम कर दिया है, यह जो पदलाव आ रहा है cinema में, इसको आप कैसे देखती हैं मैंड़ी जारीजिएॉग अपने कि रधानी यह जाए। fidelity कर देखते हमająसा ब्ताषटिया सकतर तेकि फिल्मा पर दाट्स इसको Δीन इस आपको बनाती Ford KGF आई तो KGF ने बहुत सारे you know boundaries तोड़ दी उन actors के लिए जो की maybe categorize करते हैं cinema को की पहले Bollywood है या पहले South है या ये बाद में आता है ये पहले आता है I think अगर आप कुछ अच्छा दिखा रहे हैं या फिर audience को पसंदाना चाहिए मुझे ये लगता है कि आप कुछ भी बनाएंगे अब आपकी audience आपको प्यार कर रहे है तो वो ब्लॉकबस्टर होना ही है So I think KGF या बावु बली या कोई भी ऐसी film जिसने अपने barriers तोड़के ये प्रूफ किया है कि language वो ना होकर भी उस जगी की language ना होकर भी बॉली वोड का कोई स्टार कास्ट ना होकर भी रीजनल फिल्म ने इतना बड़ा ब्लॉकबस्टर हिट दिया है So I think कुछ तो बात होती और ये बात सिरिफ में साउथ फिल्मों के लिए नहीं कहूंगी हमारी माराथी फिल्म जो है सहराच उसने भी सारे बांडरी स्टोड़ी थी तो वही है कि आप क्या दिखा रहे हैं ओडियन्स को और क्या पसंद आ रहा है उस पर डिपेंग रहता है लेकिन आपको नहीं जो पहले जमाना था कि हर सोट में वह या बहले उनमासाला भर दिया जाता था अब लोग जमीनी सता से जुरूए सिनेमा बना रहा है बडलाव भी सिनेमा के फाइदा करें जी ऐसा मैं यह नहीं कहूंगे कि बिल्कुल ड्रास्टिकली चेंज हो गया है क्योंकि जहां कमर्शल सिनेमा बनता है वहां पर आर्टिस्टिक सिनेमा आज भी बनता है जहां पर लोगों को ऐसा एंटर्टेन्मिंट भी चाहिए ताकि वह अपनी सारी तकलीफे तक सब तो मुद्धों से जोड़ा जाए तो आइ तिंक यह बहुत ही अच्छा थाइम है लोगों के लिए वेराइटी ऑप सिनेमा देखने का और आटर्स के लिए भी बहुत अच्छा थाइम है आपको कप्टा लिखने का सौख है कापी कप्टा लिखियें नई कप्टा क्या अक्सर उन्हें जब इसक्रिप मिलती है यह दॉला गो तो इसमें लगता है यहां कुछ चेंजे सोना की यह तब क्या करती है तब करती है तब यह पनी बात जब पुछा देती हूं राइटर्स तक और डिरेक्टर तक और जब अगर मैं सीन में हुआ उप उपीस में कुछ क समय है है हो 모든 को आग दिन्हे टिन्हें सेराखे celebrate, कि इतंगे वाक्त कंटान के करता है किस ताहे पुछ आतिम्स में एकंटाब्स करांगों में थाइज में कि स्कूर के लिए झाले ख़ा है मैं खुछ दुह कि लगता है यह कुछ है जब हुछ है कि unconditional कोना कि कुछ भी अव्真 बहुत ही जहेदा ब्रचैनल है। मैं रेता यह मैं सरता है। है कि किताब पर इश परनिया है रखे मिने!!! मैं हमेशन से काया मुझे वारियो प्रिंसिस करने का बफ़त मन है ताकि जहां मैं घोडा चला हूँ जहां मैं स्वार्ड फाइटिंग करूँ एक बायोपिक में जरूर मेरी चाय करने की अफारानी गाइपरी देवी की जो की जैपुर से थी और उनकी बायोपिक करने की मेरी इसे मन में है तो मैं बस ऐसे यूनिवर्स में बुलती है तो ऐसे बहुत सारी कियदार है जहां मैं करना चाहूंगी जल ठीक जी अंकांजा जी फिल में संगम चलंग सार बात्यत करने को बहुत बहुत धन्वाद थैंक यू सूमच थैंक यू जहाजू है थैंक यू थैंक यू जू जफाद वाट्टश थैंक यू खाल्यू।